नमस्कार दोस्तों मैं हूँ राजीव और आप देख रहे हैं अमानत नौलेज दोस्तों आज हम जानकारी प्राप्त करेंगे कि अंचल अमीन से जमीन 25 कराने पर मतलब सरकारी अमीन से जमीन 25 कराने पर कितना फेस देना परता है तो दोस्तों इसी को जानेंगे और जानने से आप मारे चैनल पढ़नाएं है तो चैनल को सब्सक्राइब करेजिए और बैल एकन प्रेस कर दीजिए क्योंकि जमीन संबंदित नौलेजबल वीडियो मैप के लिए लाता रहता हूं चलिया जानका रिप्राप्त करते हैं तो दोस्तों यह सवाल है बहुत बार आ चुका था और इसके उपर जो है वीडियो बनाना उचित समझा बना रहा हूं तो दोस्तों सरकारी अमीन मतलब अंचल अमीन आप कहीं पर विवाद देखते हैं या अपनी ही जमीन की विवाद की बात लें विवाद होता है तो प्रैवेट अमीन के थूरू जब आप जमीन 25 कराते हैं मतलब जमीन नापी कराते हैं और ऐसी परिस्तिति आ जाती है कि जो विपक्षी होते हैं वो मानने को तयार नहीं होते हैं तो ऐसे कंडिशन में ज़रुत होती है सरकारी अमीन की सरकारी अमीन मतलब अंचल अमीन तो उसके लिए आप अपलाई करते हैं तो फिर आपको क्या फिस देना पड़ता है और फिर कैसे जमीन 25 होती है इसके विशे में जानते हैं दोस्तों जब इस तरह की बात आ जाती है कि प्राइवेट अमीन की बात को नहीं मानते हैं विपक्छी लोग तो ऐसी परिस्तिती में आप अंचल में अपने जमीन 25 के लिए आवेदन दे सकते है उसके साथ आप जब आवेदन देंगे तो आवेदन के साथ साथ आपको अपने जमीन का दस्तावेज संलगन करना पड़ेगा यदि खतियानी जमीन है तो खतियान का जेरोक्स यदि केवालगी जमीन है मतलब जिसे की जमीन रजिट्री या फिर बैनामा यसे इलिट कहते है इस तरह के दस्तावेज हैं तो इनका जेरोक्स साथ ही करेंट लगान रसिद होना चाहिए मतलब ततकाल का ततकाल जो वर्स चल रहा होता है उसका लगान रसिद का जेरोक्स ये दोनों कागजात जो है आपको आवेदन के साथ सनलगन करना है जब आप आवेदन देंगे तो उसमें आपको विषय में लिखना है अंचल अमीन के द्वारा जमीन 25 के संबंध में इस तरह से आप आवेदन बनाएंगे और फिर डिटेल्स उसमें आपको लिख देना है जमीन का जो भी आपका दस्तावेज है उसका भी डिटेल्स उसमें मे किसे करेंगी और फिर वो पर्किरिया में चला जाएगा जब पर किरेंगा तो आपको NR कटाना परहेगा ठीक है NR जो है वह एक फीश्प है जो की आपको पंधरा सुर उप्ये पेक परता है फीश ४ ये फीश के तौर पर और पंधरा सो रॉपय फीश जब आप देंगे तब फिर आगे की पर के लिए मैं आपको आपका तस्तावेज पेपर जो भी है वो चला जाएगा फिर आपको और आपके जो चहदिदार हैं उनको नोटिस किया जाता है उससे पहले जो है समय सिमा ऑफिस में ही तै किया जाता है कि किस्तिथी को 25 होना है और उस date के मुताबिक जो है notice किया जाता है आपको भी और आपके चहदिदार को और फिर उस date में जो है जमीन 25 के लिए अंचल अमीन आपके दस्तावेज में जो details दिया गया है उस जमीन पर जाते हैं और जमीन की 25 करते हैं फिर जब जमीन 25 हो जाती है तो उसका report जो है अंचल में दे दिया जाता है आप वहाँ से उस report को निर्गत करके जो भी report है वह valid माना जाएगा ठीक है लेकिन एक परिस्तितियावी होती है इसके विसे में मैं next वीडियो में बताऊंगा कि यदि सरकारी अमीन जमीन 25 गलत तरीके से करते हैं तो फिर हमें क्या करना होगा फिलाल इतना ही में देन एक्षपर साथ तब तक के लिए लिए थैंक्स